हेलो एवरीवन, तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं BA second year 3rd semester का geography यानी भूगोल का syllabus, जिसका पेपर टाइटल है हमारा environment disaster management and climate change, यानी पर्यावरण, आपदा प्रबंधन और जलवायु परिवर्तन। हिंदी इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में हम syllabus को समझेंगे। एक बार मैं आपको ये बता देती हूँ, ये जो syllabus है हमारा ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड किया गया syllabus है, आप देख सकते हैं। और ये यूपी स्टेट की यूपी स्टेट की सभी यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस के लिए ये syllabus है, ठीक है। 2020 के तहत, एनईपी 2020 के तहत जारी किया गया है और ये 2024 का अपडेटेड syllabus है, ठीक है, geography का। तो ये है हमारा, इसमें आपको देख, आप देख सकते हैं कि सेकंड सेमेस्टर में आपका ये ह्यूमन geography था और 3rd semester पे आपको ये पढ़ना है environment disaster management and climate change, ठीक है। और आपका प्रैक्टिकल भी होगा, जिसमें आप ये देख सकते हैं प्रैक्टिकल का भी syllabus पीडीएफ में दिया हुआ है, ठीक है। ये दो हमारा थ्योरी का syllabus है, प्रैक्टिकल का भी syllabus इसमें दिया हुआ है। ये रहा प्रैक्टिकल का syllabus, इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। 75 नंबर का आपका एग्ज़ाम होता है, 75 नंबर का, 25 नंबर में आपको प्रैक्टिकल का मिलते हैं। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, इसमें भी 4 यूनिट हैं। और अब हम चलते हैं अपने मेन syllabus पे, जो है हमारा, इसमें 8 यूनिट है हमारे मेन syllabus में, जिसमें हमें पर्यावरण के बारे में पढ़ना है, आपदा के बारे में पढ़ना है, आपदा प्रबंधन और जलवायु परिवर्तन, ठीक है, क्लाइमेट चेंज। जिसमें यूनिट फर्स्ट के बारे में हमें बेसिक पढ़ना होगा, concept and components of environment, ecology and ecosystem, यानी पर्यावरण का कॉन्सेप्ट, ठीक है, पारिस्थितिकी और पारिस्थितिकी तंत्र की अवधारणाएं पढ़नी है और घटक पढ़ने हैं, ठीक है। इन्वायरमेंटल एजुकेशन इन वेदास, वेदों में जो हमारे वेद हैं, ठीक है, उसमें पर्यावरण की शिक्षा क्या थी, इसके बारे में पढ़ना है, ठीक है। और पढ़ना है Indian traditional knowledge in environment and disaster management, यानी पर्यावरण और आपदा प्रबंधन के भारतीय पारंपरिक ज्ञान के बारे में पढ़ना है, ठीक है। जो भारतीय पारंपरिक ज्ञान है आपदा के बारे में, आपदा प्रबंधन और पर्यावरण, पर्यावरण के बारे में, उसको पढ़ना है हमें यूनिट फर्स्ट में, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा यूनिट सेकंड, जिसमें पढ़ना है हमें biodiversity and its conservation sustainable development, यानी जैव विविधता, ठीक है, और उसका संरक्षण और उसका सतत विकास, ठीक है। ये हमें पढ़ना है यूनिट सेकंड में, मतलब हमें जैव विविधता पढ़ना है इस यूनिट सेकंड में। नेक्स्ट है हमारा यूनिट थर्ड, जिसमें हमें पढ़ना है डिफॉरेस्टेशन, यानी वनों की जो कटाई होती है, सोइल इरोशन, मृदा अपरदन, ठीक है, सोइल सॉइल एग्जॉशन मृदा क्षय, ठीक है, जो मृदा का क्षय हो जाता है, एग्जॉस्शन, ठीक है, उसको पढ़ना है। डिजर्टिफिकेशन यानी मरुस्थलीकरण पढ़ना है। एयर पोल्यूशन जो वायु प्रदूषण होता है हमारा, ठीक है, water pollution, disposal of solid waste यानी ठोस अपशिष्ट जो होते हैं उनका निपटान कैसे किया जाए, इन सब के बारे में हमें यूनिट थर्ड में पढ़ना है। नेक्स्ट है हमारी यूनिट फोर्थ, जिसमें हमें पढ़ना है गंगा एक्शन प्लान जो है हमारा, उसके बारे में हमें पढ़ना है, गंगा एक्शन प्लान, ठीक है। टाइगर प्रोजेक्ट जो है, टाइगर परियोजना के बारे में यूनिट फोर्थ में हमें परियोजना के बारे में पढ़ना है, ठीक है। टिहरी बांध जो है हमारा, उसके बारे में पढ़ना है। नर्मदा वैली प्रोजेक्ट जो है, नर्मदा घाटी परियोजना, उनके बारे में पढ़ना है। तो यूनिट फोर में हमें परियोजनाओं के बारे में पढ़ना है। नेक्स्ट है हमारा यूनिट फिफ्थ, जिसमें हमें पढ़ना है साइंस ऑफ क्लाइमेट चेंज यानी जलवायु परिवर्तन का विज्ञान जो होता है, ठीक है, मतलब उसको समझना, क्लाइमेट चेंज को समझना, उसके बारे में समझना, ठीक है। अंडरस्टैंडिंग क्लाइमेट चेंज यानी जलवायु परिवर्तन को समझना। Green house gases and global warming, ठीक है, ग्रीन हाउस गैसें और ग्लोबल वार्मिंग जो होती है उसको समझना, ठीक है। तो यूनिट फाइव में हमको ये पढ़ना है। नेक्स्ट है हमारा यूनिट सिक्स, जिसमें हमें पढ़ना है global climate assessment, IPCC. IPCC क्या है, इसकी फुल फॉर्म है intergovernmental panel on climate change. ये एक पैनल है क्लाइमेट चेंज के ऊपर। इम्पैक्ट ऑफ क्लाइमेट चेंज पढ़ना है, national action plan on climate change, ठीक है, यानी वैश्विक जलवायु आकलन पढ़ना है, जिसमें हमें पढ़ना है आईपीसीसी के बारे में, जलवायु परिवर्तन के प्रभाव पढ़ना है, जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य योजनाएं पढ़ना है, ठीक है। तो ये हमें पढ़ना है यूनिट सिक्स में। नेक्स्ट है हमारा यूनिट सेवन, जिसमें हमें पढ़ना है डिसास्टर्स के बारे में, ठीक है, डिसास्टर्स के बारे में पढ़ना है, जो हमारी आपदाएं होती हैं, भूकंप वगैरह जो भी, बाढ़ वगैरह जो भी आपदाएं होती हैं उनके बारे में पढ़ना है, ठीक है। हैजर्ड्स पढ़ना है, खतरे जो भी रिस्क होते हैं, जोखिम, वल्नरेबिलिटी पढ़ना है, भेद्यता, टाइप ऑफ डिसास्टर, आपदाओं के प्रकार, ठीक है, डिसास्टर मैनेजमेंट, उसका प्रबंधन कैसे किया जाए आपदा का, है ना, डिसास्टर मैनेजमेंट साइकिल जो है हमारी, उसको पढ़ना है, आपदा प्रबंधन चक्र के बारे में। तो ये सब हमें पढ़ना है यूनिट सेवन में, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा यूनिट एट, जिसमें हमें पढ़ना है फ्लड पढ़ना है, इसमें हमें ड्रॉट पढ़ना है, साइक्लोन पढ़ना है, ठीक है, अर्थक्वेक पढ़ना है, सुनामी पढ़ना है, landslide, chemical and nuclear disasters पढ़ना है, dos and don'ts during disaster, मतलब डिसास्टर के दौरान क्या करें क्या ना करें, ये हमें पढ़ना है। तो ये सब आपदा के ही, मतलब आपदाएं ही हैं, उनके बारे में हमें डिटेल में पढ़ना है, जैसे कि बाढ़ और सूखा, चक्रवात, साइक्लोन, ठीक है, भूकंप, सुनामी, भूस्खलन, रासायनिक और परमाणु आपदाएं जो होती हैं, ठीक है, और आपदाओं के दौरान क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, उनके बारे में हमें यूनिट एट में पढ़ना है, ठीक है। तो ये हमारा geography का syllabus था, किसका, ba 3rd semester का और यूपी स्टेट यूनिवर्सिटीज़ के लिए, ठीक है। और syllabus देखने से ये होता है कि हमें एक डायरेक्शन मिल जाती है, और आप इंग्लिश का भी syllabus देख सकते हैं हमारे चैनल पर। सभी सब्जेक्ट का syllabus अपलोड कर दिया गया है, जिसका लिंक, Playlist का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप सारे सब्जेक्ट के syllabus को देख सकते हैं। और इंग्लिश की क्लासेस भी स्टार्ट हो गई हैं 3rd semester के लिए, और 5th semester के लिए भी इंग्लिश की क्लासेस पहले से ही अपलोड हो रखी हैं, तो आप वहाँ से Playlist वाले, मतलब हमारे चैनल के Playlist वाले सेशन में जाकर इंग्लिश की क्लासेस को देख सकते हैं। अच्छे से एक एक टॉपिक कवर किया गया है उसमें इंग्लिश के syllabus का, ठीक है। और साथ साथ इसका पीडीएफ कहाँ मिलेगा, तो इस जो ये हमारा syllabus है इसका पीडीएफ आपको इस ग्रुप पे मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप पर ज्वाइन हो जाएं, क्योंकि वहाँ पर और भी 3rd semester से रिलेटेड मटेरियल अपलोड होता रहता है, या फिर पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, वहाँ से भी आप ऐड हो सकते हैं, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में जो 3rd semester का अलग ग्रुप बना हुआ है, हर सेमेस्टर का ग्रुप अलग बना हुआ है, वहाँ से आप अपने सेमेस्टर में ऐड हो सकते हैं और वहाँ पर आपको सारे ही मतलब जो भी पीडीएफ अवेलेबल होंगे वहाँ आपको मिल जाएंगे 3rd semester से रिलेटेड, ठीक है। और साथ-साथ आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं जो हमारा प्रैक्टिकल का syllabus है। तो ये हमारा geography का syllabus था। अगर वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर कर दिएगा। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.